हेलो फ्रेंड्स वेलकेम टू मैं चैनल टेक टॉक विसरा और आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी चार स्पैशल टिप्स बताऊंगा जिससे आप अपने अंडुरीड फोन की बैटरी बैकप को बढ़ा सकते हैं लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल टेक टॉक विसरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप चाते हैं कि आपको मेरी रेक वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिले तो जो आपको उसके साथ में एक बैल आइकन दिख रही है आप उसके उपर भी टैप करें तो अब हम चलते हैं मरी ट्रिक नमबर वान की तरफ टर्न आफ आटो अपडेट तो गाइस कई वर क्या होता है कि आपकी फोन की बैटरी अल्रेडी काफी कम होती है लेकिन उसी टाइम आपके किसी आप का अपडेट आ जाता है और आपका फोन उसे अपने आप अपडेट क आनी हुई है आप उसके उपर टैप करें उसके उपर टैप करने के बाद आपके पास काफी सारे आप्शन आ जाएंगे तो जब आप स्क्रोल डाउन करोगे तो आपको यहां पे एक सैटिंग्स का उप्शन मिल जाएगा अब आप उस आप्शन के उपर टैप करो उसके कोई भी एप अपने आप अपडेट नहीं होगी तो अब फ्रेंड्स हम चलते हैं हमारी ट्रिक नमबर टू की तरफ टरन आफ बैग्राउंड डाटा तो गाइज आपने फोन में बैग्राउंड डाटा को आफ करने के लिए सबसे पहले आप अपने फोन की सैटिंग्स में जा आपके फोन में जितनी भी एप्स होगी वो सारी की सारी आपको यहां पे शो हो जाएंगी अब गाइज जिस जिस एप को नेट की कोई भी जुरत नहीं है आप उसका नेट यहां से आउप कर सकते हैं तो गाइज जैसे यहां पे एप, एक कैमरा, कॉन्टेक्स तो गाइज इसका नेट आउफ कर दो, इससे एक तो आपका सेलवर डाटा बचेगा और दूसरा आपका बैटरी बैक भी और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा तो अब फ्रेंड्स हम चलते हैं हमारी ट्रिक नमबर 3 की तरफ, टर्न आउफ लोकेशन, तो गाइज आपको यह तो प अपने फोन में इस लोकेशन सर्विसीज वाले ओप्शन को आफ कर दो, इसे ओफ करने के लिए आप अपने मुबाइल की सैटिंग्स में जाएं, उसके बाद आपको यहाँ पे एक आप्शन मिल जाएगा प्राइवसी और सेफटी का, तो अब आप इसके ऊपर टैप करो, इसके ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पे एक ओप्शन मिल जाएगा लुकेशन का, इसके ऊपर टैप करने के बाद आप अपने फोन की लुकेशन को यहाँ पे आफ कर सकते हैं, तो आप इसे यहाँ से ओफ कर दें, तो आप फ्रेंड्स हम चलते हैं हमारी last and final trick की त पर ट्रिक नमबर को turn off background processes तो guys आप जब भी अपने phone को use कर रहे होते हो तो आपके background में यहाँ पे काफी सारी processes चलती रहती हैं जो आपकी battery को consume करती रहती हैं तो guys इन background processes को off करने के लिए आप अपने phone की settings में जाओ इसके बाद जब आप scroll down करेंगे तो last में आपको एक option मिलेग developer option friends यह जो developer option है यह काफी सारे phones में पहले सी present नहीं होता तो इसे enable करने के लिए आप about device वाले option के उपर tap करो इसके बाद जब आप scroll down करोगे तो आपको यहाँ पर एक option मिलेगा build number का तो guys आपने build number के उपर six to seven times tap करना है इसके बाद जो आपका developer option है वो enable हो जाएगा इसके ब friends आपको यहाँ पे काफी सारे option मिल जाएंगे लेकिन आपने यहाँ पे scroll down करते रहना है और बिल्लकुल ही last में आपको एक application की category मिलेगी और इस category के अंदर आपको एक option मिलेगा limit background processes का तो friends अब आप limit background processes वाले option के उपर tap कर दो इसके उपर tap करने के बाद आपके पास काफी सा सारे option आजाएंगे लेकिन आपने इस में से no background processes वाले option को select करना है इसके बाद आपकी background में सारी processes बंद हो जाएंगी तो यह थे हमारे चार तरीके जिससे आप अपने android phone की battery के backup को और भी ज़्यादा increase कर सकते हो तो I hope so guys आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी होगी and thanks for watching my video please like comment and share my video